निया हुक्म नामा नियू ओडिनन्स किसी का हुक्म है सारी हवाएं हमेशा चलने से पहले बताएं कि उनकी सम्त क्या है किदर जा रही है किसी का हुक्म है सारी हवाएं हमेशा चलने से पहले बताएं कि उनकी सम्त क्या है हवाएं को बताना ये भी होगा चलेंगी जब तो क्या रफ्तार होगी कि आंधी की अजादत अब नहीं है हमारी रेत की सब ये फसीले ये कागस के महल जो बन रहे हैं हिफाज़त करना ये इनकी करना है जरूरी और आंधी है पुरानी इनकी दुश्मन ये सभी जानते हैं किसी का हुक्म है दरिया की लहरें जरा ये सरकशी कम करने अपनी हद में ठहरें उभरना फिर बिखरना और बिखरकर फिर उभरना गलत है उनका ये हंगामा करना ये सब है सिर्फ वहशत की अलामत बगावत की अलामत बगावत तो नहीं बरदाश्ट होगी ये वहिशत तो नहीं बरदाश्ट होगी अगर लहरों को है दर्या में रहना तो उनको होगा चुपचाब बहना किसी का हुक्म है इस गुलसिता में बस अब एक रंग के ही फूल होंगे किसी का हुक्म है इस गुलसिता में बस अब एक रंग के ही फूल होंगे कुछ अफसर होंगे जो ये तै करेंगे गुलसिता किस तरह बनना है कलका यकीना फूल यक रंगी तो होंगे मगर ये रंग होगा कितना गहरा कितना हलका ये अफसर तै करेंगे किसी को ये कोई कैसे बताए गुलिस्ता में कहीं भी फूल यक रंगी नहीं होते कभी हो ही नहीं सकते कि हर एक रंग में छुपकर बहुत से रंग रहते हैं जिनोंने बाग यक रंगी बनाना चाहे थे उनको जरा देखो कि जब एक रंग में सो रंग जाहिर हो गए हैं तो वो अब कितने परेशा हैं वो कितने तंग रहते हैं किसी को ये कोई कैसे बताए हवाएं और लहरें कब किसी का हुकम सुनती है हवाएं हाकिमों की मुठ्टियों में हटकड़ी में कैद खानों में नहीं रुकती हैं ये लहरें रोकी जाती हैं तो दर्या कितना भी हो पुर्सकूं बेताब होता है और इस बेताबी का अगला कदम सैलाब होता है ही मुझा हुआ